नमस्कार, Panchayati Times में आपका स्वागत है और मैं हूं कमल सिंह। 2014 में विकास का मुद्दा लेके BJP सत्ता में आई थी और अब 2019 का चुनाव सर पे है। BJP तैयारियों में लगी हुई है कमर कस के कि 19 में किस तरीके से और किन किन मुद्दों के साथ जनता के सामने जाना है। ऐसे में BJP की जो केंद्रीय समिति है उसने एक बड़ा फैसला लिया है और समिति का फैसला ये है कि देश भर के 100 सांसद ऐसे होंगे जिन्होंने अपने क्षेत्र में काम नहीं किया है, उनकी उनके क्षेत्र में एक सर्वे कराया जाएगा। सर्वे के मुताबिक अगर वो क्षेत्र में अपने काम नहीं कर पाए हैं या फिर वो अपने क्षेत्र में उतने लोकप्रिय नहीं हैं तो 2019 चुनाव में उनका टिकट काट दिया जाएगा, यानी पार्टी उनको टिकट नहीं देगी। ये पूरा मामला शुरू कहाँ से होता है? ये पूरा मामला शुरू होता है कुछ समय पहले BJP और आरएसएस की मीटिंग होती है, जिसमें आरएसएस ने प्रस्ताव रखा था कि काम न करने वाले सांसदों के ऊपर सख्त कार्रवाई की जाए और 2019 चुनाव में उनको उनके क्षेत्र से टिकट ना दिया जाए या फिर उनका टिकट काट दिया जाए। जिस पे BJP की केंद्रीय समिति ने गहराई से सोचा और सोचने के बाद ये फैसला लिया कि जो 100 सांसदों की सूची बनाई उसने और इन 100 सांसदों के क्षेत्र में एक सर्वे कराया जाएगा 2018 के लास्ट तक, और सर्वे में अगर ऐसा आता है कि इन्होंने काम नहीं किया है तो 2019 चुनाव में इनको टिकट नहीं दिया जाएगा। इन 100 विधायकों को, इन 100 विधायकों की जो सूची तैयार की गई है इसमें सबसे अधिक विधायक उत्तर प्रदेश से, उत्तर प्रदेश से 19 विधायक हैं और तकरीबन 2 दर्जन के आसपास केंद्रीय मंत्री भी इसमें शामिल हैं, जो सीधा-सीधा अमित शाह, नरेंद्र मोदी की नज़र में है और उनके काम का सर्वे और जो भी उनके काम का लेखा जोखा है वो सीधा-सीधा अमित शाह और नरेंद्र मोदी लेंगे। उसके बाद फैसला लिया जाएगा कि 2019 में इनको टिकट देना है कि नहीं देना है। आपको बताएं कि 2014 में विकास का दावा करके BJP सत्ता में आई थी और उसके बाद 19 में जनता के सामने किन चीज़ों पे जाना है इस रणनीति पे काम कर रही है और कहीं ना कहीं मोदी सरकार एक कड़ा संदेश देना चाहती है जनता को और उन लोगों को जो आलोचक हैं कि काम के प्रति, विकास के प्रति कोई कोताही नहीं बरती जाएगी। पार्टी अपने जो प्राथमिकता है पार्टी की वो विकास है, देश है। ये संदेश देने की कोशिश की है BJP ने 2019 चुनाव से पहले। देश और दुनिया की ऐसी तमाम बड़ी खबरों को हम फेसबुक और यूट्यूब के जरिए आप तक पहुंचाते रहते हैं। हमारा VIDEO अगर आप फेसबुक पे देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें, यूट्यूब पे देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।